सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि भारत के सबसे बढ़िया प्रोडक्ट रिव्यूज आप तक सबसे पहले पहुंचें। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का healthy product reviews चैनल पर स्वागत है। आज की वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं patanjali lohasav का और इसके बारे में कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। अगर आपके शरीर में खून की कमी है, कमजोरी है, भूख नहीं लगती तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। आपकी इन सब समस्याओं का समाधान है वो वीडियो के अंदर देखने को मिलेगा। सबसे पहले मैं आपको प्रोडक्ट का ओवरव्यू दे देता हूं। आप वीडियो में देख पा रहे हैं patanjali lohasav की बोतल जो कि liquid form में आता है और 450 ml की बोतल है वो आती है। प्राइस इसकी पिचासी रुपए देखने को मिलती है और patanjali स्टोर पे आपको यह आसानी से मिल जाता है। इसके अलावा आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पड़ी अमेजन के लिंक से ऑनलाइन चाहे तो भी परचेज है वो कर सकते हैं। अब बात आती है इंग्रेडिएंट्स की, यानी कि इस आयुर्वेदिक दवाई में कौन कौन सी चीजें है वो मिलाई गई हैं। patanjali lohasav में शामिल हैं हरड़ चिलका, सूखा आंवला, बहेड़ा, lohasav, सौंठ, काली मिर्च, पीपल अजमोद, नागरमोथा, चित्रकमूल, विदांगी, लोह भस्म, धतकी पुष्प, गुड़ और शहद। प्रिजर्वेटिव के तौर पर इसमें सोडियम बेंजोएट है वो ऐड किया हुआ है। इंग्रेडिएंट को सुन के आपको पता चल गया होगा कि आयुर्वेद की दृष्टि से जो चीजें पाचन तंत्र, मेटाबॉलिज्म और शरीर की ताकत बढ़ाने का काम करती हैं वे इसमें ऐड है वो की गई हैं। अब how to use की बात करते हैं, यानी कि patanjali lohasav को इस्तेमाल है वो कैसे किया जाता है। इसके बाद में मैं बात करने वाला हूं इसके फायदों और रिजल्ट्स को लेकर। इसके ऊपर इंडिकेशन लिखा हुआ है कि 15 से 30 एमएल आपको यह मेडिसिन लेनी है और इसके अंदर इसी सेम अमाउंट में पानी है वो ऐड करना है। अच्छी तरीके से मिक्स करें और बाद में आप पी लें, यानी कि 15 से 30 एमएल lohasav को लेकर 15 से 30 एमएल पानी इसमें ऐड करना है और मिक्स करके आपको पीना है। खाने के बाद में आपको इसको पीने की सलाह दी जाती है, एक बार दिन में और एक बार रात में, दो टाइम इस्तेमाल करना है खाने के आधा घंटा बाद में। यूज करने से पहले इस बोतल को अच्छी तरीके से सेक कर लेना है ताकि सभी जो नेचुरल इंग्रेडिएंट है वो अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। टेस्ट का सवाल है वो हर किसी का रहता है कि इसका टेस्ट है वो कैसा है, तो टेस्ट की संबंध में हम बात करें तो कोई भी इश्यू है वो आपको देखने को नहीं मिलता। इसमें टेस्ट है वो इसका अच्छा देखने को मिलता है क्योंकि इसमें जो शहद और इसके अलावा जो गुड़ शामिल है वो इसके टेस्ट को नॉर्मल है वो कर देते हैं। अब बात आती है काम और फायदों की। patanjali lohasav का जो पहला काम है वो anemia से रिलेटेड देखने को मिलता है। जिसके शरीर में khoon ki kami देखने को मिलती है वो patanjali lohasav का उपयोग है वो कर सकते हैं। anemia की जो समस्या देखने को मिलती है वो आजकल बहुत ज्यादा बढ़ गई है। anemia को रेड ब्लड सेल्स की कमी से डिस्क्राइब किया जाता है और इसमें आयरन है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसमें नेचुरली प्रोसेस आयरन है वो देखने को मिलता है जो कि हीमोग्लोबिन की कमी को दूर करने का काम करेगा। मोस्टली हम देखें तो महिलाओं के शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी या कहें खून की कमी की शिकायत है वो ज़्यादा देखने को मिलती है और कमजोरी इसका पहला लक्षण है वो देखने को मिलता है। तो चाहे महिला हो या पुरुष, दोनों lohasav को आसानी से इस्तेमाल है वो कर सकते हैं और anemia यानी कि खून की कमी से रिलेटेड इसके फायदे है वो बहुत ही बढ़िया देखे जाते हैं।
पहला काम तो खून की कमी को दूर करना हो गया। दूसरा फायदा है वो इसका कमजोरी को लेकर है, यानी कि weakness को लेकर है। अगर आपके शरीर में खून की कमी नहीं है तो भी आपका शरीर अगर वीक फील होता है, आपको आपको आलस फील होता है, lack of energy यानी कि ऊर्जा की कमी आपके शरीर में महसूस होती है, तो भी आप patanjali lohasav को इस्तेमाल है वो कर सकते हैं। अगर आपको भूख न लगने की समस्या है और खाने का मन नहीं करता तो भी lohasav को लिया जा सकता है। मोस्टली होता यह है कि अगर आपको पर्याप्त भूख नहीं लगती, मतलब आपके पाचन तंत्र में गड़बड़ है और इसमें भी स्पेशली आपके लीवर में प्रॉब्लम है, यह आपके लीवर की हेल्थ को बूस्ट करेगा, जिससे कि लीवर से रिलेटेड समस्या है वो दूर होगी। साथ ही एपेटाइट यानी कि भूख भी आपको पर्याप्त रूप से लगेगी। लीवर में किसी के सूजन की समस्या है तो भी lohasav उसमें पॉजिटिव असर है वो करता है और लीवर में सूजन को भी कम करने का काम करता है। अगर कब्ज की शिकायत है या फिर आपका पाचन तंत्र कमजोर है तो भी lohasav इसमें फायदा करेगा। ओवरऑल डाइजेशन और मेटाबॉलिज्म को मजबूत करने का काम इसमें शामिल इंग्रेडिएंट है वो करते हैं। और अगर आपका डाइजेशन और मेटाबॉलिज्म दोनों परफेक्ट है तो आपकी 90% समस्या है वो अपने आप सॉल्व हो जाएगी। अगर किसी के तिल्ली, जिसको कि प्लीहा या फिर स्प्लीन भी बोलते हैं, उसमें समस्या देखने को मिलती है तो भी उसमें फायदा करने का काम lohasav करता है। इसका आकार यानी कि तिल्ली का आकार बढ़ने की समस्या काफी लोगों के आती है। जो स्प्लीन का जो मुख्य काम होता है वो रेड ब्लड सेल्स और इम्यून सिस्टम को लेकर रहता है और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल है वो ये स्प्लीन अदा करने का काम करता है। अगर आपके प्लीहा यानी कि तिल्ली में प्रॉब्लम है तो भी आप lohasav को इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें भी आपको फायदा देखने को मिलेगा। पेट से संबंधित अन्य कोई भी समस्या है जैसे कि पेट में मरोड़ आना या फिर गैस वगैरह बनना, तो उसके लिए भी lohasav को इस्तेमाल है वो किया जा सकता है। मैंने जो मुख्य फायदे थे वो आपको अच्छी तरीके से बता दिए। साइड इफेक्ट की बात करें तो कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलते। यह नेचुरल इंग्रेडिएंट को मिलाकर बनाया गया है, इसके लिए कोई भी साइड इफेक्ट है वो देखने को नहीं मिलते। सावधानियों को लेकर बात करूं तो अगर आपके कोई भी अन्य मेडिकेशन चालू है तो आपको डॉक्टर की सलाह के बाद में ही इसको इस्तेमाल करना है। अगर कोई महिला गर्भवती है या फिर ब्रेस्ट फीडिंग करती है तो उसको भी डॉक्टर की सलाह के बाद में ही lohasav को इस्तेमाल करना चाहिए। अदरवाइज अगर आपकी हेल्थ नॉर्मल है, अगर आपको कमजोरी है, शरीर में खून की कमी है, तो patanjali lohasav को इस्तेमाल करके आप फायदा है वो उठा सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भारत के सबसे ट्रस्टेड और क्वालिटेड प्रोडक्ट रिव्यू करने वाले चैनल healthy product reviews को भी सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।